हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे सीक्वेंसिंग प्रॉब्लम ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक में, ठीक है। ओके, डेफिनेशन क्या होगा देखा जाए इसका सीक्वेंसिंग प्रॉब्लम का। सीक्वेंसिंग प्रॉब्लम का मेन पर्पस, मेन वर्क आपको ये है कि वह ऑर्डर फाइंड करना है, वह सीक्वेंस फाइंड करना है कि किस ऑर्डर में, किस सीक्वेंस में दिए गए जॉब्स परफॉर्म होंगे गिवन मशीन्स पे, चाहे वो टू मशीन्स हो, थ्री मशीन्स हो या ए मशीन्स हो, एम मशीन्स हो। इस प्रकार की total elapsed time will be minimum, मतलब वर्क करने के समय क्या होगा, कम होना चाहिए। आपको सीक्वेंस फाइंड करना है, ठीक है। तीन तरह के इसमें होते हैं प्रॉब्लम। पहला, N jobs through two machines, N jobs through three machines और N jobs through M machines. आपके सिलेबस में पढ़ना है N jobs through two machines A and B in order A B. Type one, processing of N jobs through two machines. ध्यान दीजिएगा, इसमें करना क्या आपको है कि दिए गए जो जॉब्स होंगे उसको टू मशीन्स के थ्रू प्रोसेस करना है। तो उस टू मशीन्स के थ्रू प्रोसेस करने का आपको सीक्वेंस फाइंड करना है कि उस एन जॉब्स को टू मशीन्स के थ्रू हम कैसे प्रोसेस करें, उसका क्या सीक्वेंस हो कि टोटल इलैप्स टाइम क्या हो, कम हो सके वहाँ पे, ठीक है। इसमें दो मशीन्स इन्वॉल्व होंगे, ए और बी। प्रोसेस का ऑर्डर क्या होगा, ए बी, मतलब पहले A then B. The problem is to find the sequence of jobs so as to minimize the total elapsed time. Time हमें मिनिमाइज करने का सीक्वेंस फाइंड करना है ताकि सारे जॉब हमारे परफॉर्म हो जाएं। और इस सॉल्यूशंस को जो प्रॉब्लम मिला है इसको कहते हैं हम लोग हैं जॉनसन्स एल्गोरिदम, जिसके थ्रू इसको हम सॉल्व करेंगे। तो जॉनसन्स एल्गोरिदम का सीक्वेंस क्या है, उसे हम कैसे करते हैं उसको देखा जाए तो जब भी आपको क्वेश्चंस गिवन होगा, चूंकि आप जो कर रहे हैं N jobs through two machines, तो एक टेबल गिवन होगा, उस टेबल में मेंशन होगा दो machines A O B, M one M two जो भी दिया गया हो, और N jobs one two three four five up to N जो भी गिवन हो कोई जॉब्स आपके पास, तो सारे जॉब का रिस्पेक्टेड मशीन के, रिस्पेक्टिव मशीन के अकॉर्डिंग प्रोसेसिंग टाइम गिवन होगा टेबल में। मतलब मशीन ए के रिस्पेक्ट में जब वन का प्रोसेसिंग टाइम क्या है, मशीन बी के रिस्पेक्ट में जब वन की प्रोसेसिंग टाइम क्या है, मशीन ए के रिस्पेक्ट में जॉब टू की प्रोसेसिंग टाइम क्या है, मशीन बी के रिस्पेक्ट में जॉब टू की प्रोसेसिंग टाइम क्या है, ये गिवन होगा आपको वहाँ पे। तो करना क्या है स्टेप वन में कि उस पूरे टेबल से, चाहे वो जॉब मशीन ए के लिए गिवन हो या बी के लिए गिवन हो, जिसका टाइम सबसे कम हो, मिनिमम टाइम हो, उसको आपको चूज करना है। क्लियर? अब जो टाइम आप चूज किए होंगे आप वो देखेंगे कि किस मशीन के लिए है, मशीन ए के लिए है कि बी के लिए है। यदि मशीन ए के लिए होगा तो उस जॉब नंबर को, उस जॉब को आप जॉब सीक्वेंस में पहले पुट करेंगे, और मशीन बी के लिए होगा तो उस जॉब सीक्वेंस को में आप उस जॉब को लास्ट में पुट करेंगे। आप ए का होगा तो उस जॉब को पहले पुट करेंगे, बी का होगा तो जॉब को लास्ट में पुट करेंगे, ठीक है। हो सकता है कि दो प्रोसेसिंग टाइम सेम हो जाए, टाई कर जाए। उसका तीन केस बन सकता है। फर्स्ट केस हो सकता है कि दो टाइम सेम हो जाए और दोनों प्रोसेसिंग टाइम मशीन ए के लिए ही हो, ठीक है। तो उस केस में करेंगे select the job with larger processing time in B. उस केस में आपको बी में देखना है कि मैक्सिमम लार्जर प्रोसेसिंग टाइम का कौन सा जॉब है, उस जॉब को आपको सीक्वेंस में पहले प्लेस्ड कर देना है जॉब सीक्वेंस में। हो सकता है कि दो प्रोसेसिंग टाइम जो मैच किया हो दोनों मशीन बी के लिए हो, तो उस केस में लार्जर प्रोसेसिंग टाइम देखना आपको है ए में और उस जॉब को पुट करना है जॉब सीक्वेंस के लास्ट में। हो सकता है कि जो आप प्रोसेसिंग टाइम टाई किया हुआ हो एक मशीन ए के लिए हो एक मशीन बी के लिए हो, तो एक मशीन जो ए के लिए होगा उस जॉब को पहले पुट कर लेंगे, जो मशीन बी के लिए हो उसको हम लास्ट में पुट कर लेंगे। जिस जॉब को हम पुट कर चुके होंगे उस जॉब को वहाँ से हम डिलीट कर देंगे उस कॉलम को, ताकि हम बाकी में मिनिमम फाइंड कर पाएँ। यह आपको स्टेप तब तक रिपीट करना है जब तक सारे जॉब जॉब सीक्वेंस में ना आ जाएं। सारे जॉब जॉब सीक्वेंस में आ जाएंगे तो आपको फाइंड करना टोटल इलैप्स्ड टाइम और आइडल टाइम, मतलब पूरा काम करने में क्या समय लगा और मशीन ए और मशीन बी इंडिविजुअली कितने कितने टाइम आइडल रहे थे। तो उसका फॉर्मूला यहाँ पे गिवन है, देख लीजिए। टोटल इलेप्स टाइम फाइंड करने का फॉर्मूला है कि स्टार्टिंग टू एंडिंग, मतलब ए का स्टार्टिंग और बी का एंडिंग में पूरी समय जो लगा आपका क्या कहलाएगा वो total elapsed time. Idle time on A machine, मतलब जो ए मशीन है वो कितना देर आइडल रहा, और फिर बी के लिए फाइंड करेंगे हम लोग। तो इस फॉर्मूले पे आगे हम क्वेश्चंस भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। Thank you.